नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel art study with Jeet sir में। मैं हूं आपके साथ जितेंद्र कुमार जांगिड़। दोस्तों, भारतीय कलाकारों के इस श्रृंखला में हम आज आपके लिए लेकर आए हैं अंजलि इला मेनन के बारे में इन्फॉर्मेशंस। तो दोस्तों, आशा करता हूं आप सभी को ज़रूर पसंद आएंगी। और इससे पहले भी हम कुछ भारतीय समकालीन कलाकारों के ऊपर वीडियोस बना चुके हैं। आपने यदि अभी तक नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए हैं, आप वहां से जाके उनको देख सकते हैं। साथ ही आपको बताना चाहूँगा, आप यदि पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और साथ में बेल आइकन को ज़रूर से दबाएँ। जिन्होंने नहीं दबा रखा है वो दबा दीजिए, उसको वहाँ पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि जब तक आप उस पर क्लिक नहीं करेंगे आपको वीडियोज़ के नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा वक्त नहीं बिताएंगे आपका और आपको बताते हैं अंजलि इला मेनन के बारे में कौन सी महत्वपूर्ण बातें हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो सबसे पहले हम जानकारी प्राप्त करते हैं इनके सामान्य जीवन परिचय की कि इनका सामान्य जिनका जन्म कहाँ हुआ था, इनके पिता कौन थे। तो दोस्तों, इनका जन्म जो हुआ था 17 जुलाई 1940 को हुआ था। पश्चिम बंगाल राज्य के बर्नपुर में इनका जन्म हुआ था और इनके माता पिता जो थे वो बंगाली और अमेरिकन थे, यानी कह सकते हैं कि एंग्लो इंडियन है। यानी इन्होंने जो है पश्चिम बंगाल में इनका जन्म हुआ था, वहीं पे जो है ये पली बड़ी हैं। और उसके बाद में इनकी शिक्षा की यदि हम बात करें, इन्होंने एजुकेशन कहाँ से ली है, तो इन्होंने अपनी आरंभिक एजुकेशन लॉरेंस स्कूल लवडेन, नीलगिरी जिला, तमिलनाडु से प्राप्त की है। तमिलनाडु में नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर जो है लॉरेंस स्कूल से इन्होंने अपनी स्टार्टिंग की एजुकेशन ली थी। उसके बाद में इन्होंने अल्पकालिक शिक्षा के लिए, अल्पकालिक कला अध्ययन के लिए sir J J school of applied arts Mumbai को उन्होंने ज्वाइन किया। दोस्तों बता दूं कि इन्होंने यहाँ पर ये जो कोर्स है पूरा नहीं किया था, इन्होंने बीच में ही इसका त्याग कर दिया था। तो कुछ समय के लिए इन्होंने वहाँ पे J J school of arts में भी इन्होंने एजुकेशन ली थी। दोस्तों यहाँ पे J J school of applied art लिखा हुआ है, तो बता दूं दोस्तों कि J J school of arts में अलग अलग जो डिवाइड किए गए हैं, स्कल्पचर का, अप्लाइड का, पेंटिंग का डिपार्टमेंट्स के अकॉर्डिंग उनके नाम रखे गए हैं। तो खैर, अगली है इनकी शिक्षा इन्होंने जो प्राप्त की है, इन्होंने बीए किया है वो है इंग्लिश लिटरेचर में। इन्होंने अंग्रेजी साहित्य में स्नातक किया है मिरांडा हाउस नई दिल्ली, दिल्ली यूनिवर्सिटी से इन्होंने ये बीए किया था इंग्लिश लिटरेचर में। इसके पश्चात 1959 टू 61 में एटेलियर फ्रेस्क इकोल द बोजार, यानी कि national school of arts Paris France से भी इन्होंने अपनी एजुकेशन प्राप्त की थी। दोस्तों आपको याद होना चाहिए कि इकोल द बोजार से एक और अन्य भारतीय कलाकार जो है उन्होंने एजुकेशन ली थी। यदि आपको पता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखिए, आप उनका नाम जरूर लिखिए, इकोल द बोजार से किस भारतीय कलाकार ने एजुकेशन प्राप्त की है। साथ ही दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, इकोल द बोजार एक फ्रेंच वर्ड है जिसमें इकोल का अर्थ स्कूल होता है, बोजार का मतलब आर्ट्स होता है, यानी कि कला होता है।
अब बात करते हैं इनके हम लोग कला वृत्तांत के बारे में कि इनकी अब तक की आर्ट जर्नी कैसी रही है, कौन-कौन से कृतित्व इनका व्यक्तित्व रहा है। तो सबसे पहले हम बता दें कि इनको प्रसिद्धि क्यों है, तो ये भारत की समकालीन चित्रकार और म्यूरलिस्ट के रूप में प्रसिद्ध हैं। तो दोस्तों याद रखें ये म्यूरलिस्ट भी हैं, यानी कि भित्ति चित्रकार और चित्रकार के रूप में काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं। इन्होंने अपने पंद्रह वर्ष की आयु में ही अपनी पेंटिंग बेचना शुरू कर दिया था। दोस्तों आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि शुरू से ही मेधावी ये रही हैं, इन्होंने खूब पेंटिंग्स बनाई हैं। और जैसा कि हमने बताया था कि यह अमृता शेरगिल और बाकी कुछ कलाकारों से भी ये प्रभावित रही हैं, इसलिए इन्होंने स्टार्टिंग से ही अपना जो है करियर बनाना इसमें स्टार्ट कर दिया था। मिरांडा हाउस में अध्ययन के दौरान इन्होंने Van Gogh, Modigliani, M F Husain, Amrita Shergill और मोहन सावंत का भी नाम आता है। उनके कार्यों से काफ़ी प्रभावित हुई थी और उनके कार्यों को देखकर उन्होंने जो है अपना कार्य जारी रखा था। 18 साल की उम्र में इन्होंने विभिन्न प्रकार की शैलियों में, यानी कि डिफरेंट प्रकार के जो स्टाइल्स और टेक्निक्स हैं उनका यूज़ करते हुए 53 पेंटिंग्स के साथ अपनी पहली सोलो एग्जीबिशन, एकल प्रदर्शनी का इन्होंने आयोजन किया था, जो इन्होंने 18 वर्ष की आयु में इनकी पहली एग्जीबिशन लगाई थी। इकोल the बोजार से अध्ययन के बाद में इन्होंने यूरोप, पेरिस, एशिया की यात्रा की और रोमनस्क और जो बाइजेंटाइन कला है उनका इन्होंने अध्ययन किया था। जैसा कि हम लोग यूरोपीय कला का इतिहास जब पढ़ते हैं तो रोमनस्क कला और बाइजेंटाइन कला के बारे में अध्ययन करते हैं, तो इन्होंने एशिया वगैरह की यात्रा करके उनका भी अध्ययन किया। इन्हें सन 1980 से इक्यासी के मध्य फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका से उच्च शिक्षा के लिए आमंत्रण भी प्राप्त हुआ। दोस्तों याद रखें कि इनको जो है एजुकेशनल टूर भी इनको प्राप्त हुआ था। इनके चित्रों का पसंदीदा माध्यम हार्ड बोर्ड पर तेल चित्र रहा है। दोस्तों यहाँ पे मेशोनाइट जो बोर्ड होता है, यानी कि हार्ड बोर्ड जो होता है, अक्सर उसका यूज जो है वुड कट के लिए भी करते हैं, वुड एग्रेविंग वगैरह के लिए यूज करते हैं। तो वो हार्ड बोर्ड जो है उसके ऊपर यह वर्क किया करती हैं, स्पेशली ऑयल पेंट में ये कार्य करती हैं। उसके ऊपर कैनवास का यूज नहीं करके बजाय उसका जो अल्टरनेट है वो इसको यूज करती हैं। साथ ही इन्होंने जल रंगों सहित अन्य माध्यमों में भी कार्य किया, जैसे कांच वगैरह पे भी इन्होंने कार्य किया है। मेनन अपने धार्मिक विषय के कामों, पोर्ट्रेट्स और न्यूड फॉर्म के लिए जानी जाती है। दोस्तों यदि आप इनके पेंटिंग्स को देखेंगे तो आइडिया होगा कि इन्होंने कैसे कैसे आर्ट फॉर्म्स इन्होंने क्रिएट किए हैं। तो इन्होंने धर्म से संबंधित चित्र भी बनाए हैं, तो पोर्ट्रेट्स और न्यूड फॉर्म भी इन्होंने बनाई हैं। 1968 टू 68, 1972 और 1975 यानी कि अड़सठ, पचहत्तर और बहत्तर में इन्होंने ललित कला अकादमी दिल्ली के द्वारा प्रथम, द्वितीय और तृतीय अंतर्राष्ट्रीय त्रिनाले में भी इन्होंने भाग लिया था। भारतीय समकालीन कला का प्रतिनिधित्व करते हुए इन्होंने तीनों बिनाले में, त्रिनाले में इन्होंने भाग लिया। साथ ही इन्होंने विदेशों में भारतीय कला का प्रतिनिधित्व किया है, जिसमें इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर 1980 में पेरिस के बिनाले में, न्यूयॉर्क और वॉशिंगटन डीसी में भी इन्होंने भाग लिया। पेरिस बिनाले फ्रांस में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया, साथ में न्यूयॉर्क और वॉशिंगटन में भी इन्होंने भारतीय कला का प्रतिनिधित्व किया था ललित कला अकादमी के सानिध्य में। 1988 में द टाइम्स ऑफ इंडिया, जो अखबार आता है द टाइम्स ऑफ इंडिया, उसके द्वारा इनके चित्रों की द रेट्रोस्पेक्टिव उन्नीस सौ अट्ठावन से अट्ठासी, ये इनके रेट्रोस्पेक्टिव का नाम था, नाम से जहांगीर आर्ट गैलरी मुंबई में चित्र प्रदर्शनी आयोजित की गई थी। दोस्तों याद रखें कि सबसे पहले इनकी रेट्रोस्पेक्टिव एग्जीबिशन जो है वो 1988 में लगाई गई थी और Times of Mumbai, the Times of India के द्वारा। इसके पश्चात सन 2002 में National Gallery of Modern Art Mumbai, Bangalore, Chennai और दिल्ली में भी इनके कार्यों की रेट्रोस्पेक्टिव एग्जीबिशन लगाई गई थी। दोस्तों याद रखें कि नगमा भी में भी नगमा में भी इनके चित्रों की रेट्रोस्पेक्टिव जो है पूर्वव्यापी इनकी जो चित्रों की एग्जीबिशन लग चुकी है। याद रखें नगमा मुंबई, बेंगलोर और दिल्ली तीनों जगह हैं, साथ में चेन्नई में भी इनके चित्रों की एग्जीबिशन लगी थी। सन 2006 में इन्होंने Asian Art Museum San Francisco California के द्वारा इनकी कृति यात्रा, इनके चित्र यात्रा का अधिग्रहण किया गया था, यानी कि इनके चित्र को वहाँ पे खरीद लिया गया था सन 2002 में, जिसके लिए काफ़ी चर्चा में ये रही हैं। तो इनकी पेंटिंग है, याद रखें, यात्रा या फिर जर्नी। 2017 में इन्हें आइकन गैलरी न्यूयॉर्क में Anjolie ela menan a retrospective नाम से प्रदर्शनी भी आयोजित की गई थी। दोस्तों जैसा कि हमने देखा इनकी तीसरी रेट्रोस्पेक्टिव है ये, तो आइकन गैलरी में भी इनके चित्रों की रेट्रोस्पेक्टिव यानी कि पूर्वव्यापी प्रदर्शनी लग चुकी है। Anjolie Ela Menon through the patina Ishana Murthy द्वारा लिखित पुस्तक है जो वोडेहरा आर्ट गैलरी द्वारा प्रकाशित की गई थी। दोस्तों इनके ऊपर एक प्रकाशित बुक का नाम है Anjolie Ela Menon through the patina. दोस्तों याद रखिए कहीं कभी नाम इनका अंजोली भी लिखा हुआ आ सकता है, क्योंकि पश्चिम बंगाल से हैं तो इनके लहजे के हिसाब से ऐसे ही बोलते हैं नमस्कार नमस्कार और अंजोली करके, सो ऐसा हो सकता है। नेक्स्ट, गायत्री सिन्हा और इंदिरा दयाल द्वारा भी इनके कृतित्व और व्यक्तित्व पर लेख प्रकाशित किए जा चुके हैं, बुक्स इनके ऊपर लिखी जा चुकी हैं। साथ ही राष्ट्रीय चैनल दूरदर्शन और CNN के द्वारा भी जो इनके कार्यों के ऊपर वृत्तचित्र या डॉक्यूमेंट्री वीडियो प्रकाशित किए जा चुके हैं। तो ये तो थे इनके कृतित्व और व्यक्तित्व के बारे में। अब चर्चा करते हैं इनके सम्मान और पुरस्कारों के बारे में कि इनको कौन-कौन से अवार्ड्स प्राप्त हुए हैं। साथ ही दोस्तों बताना चाहूँगा, हमने टेलीग्राम चैनल स्टार्ट कर रखा है, आप अभी तक वहाँ पे नहीं जुड़े हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करके आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, जहाँ पे हम हर संडे को क्विज करवाते हैं, इनसे संबंधित प्रश्न वहाँ पे क्विज के रूप में करवाए जाते हैं।
अब इनको ऑनर्स की बात करें तो 1959 टू 61 में पेरिस के पेरिस में उच्च अध्ययन के लिए यानी कि हायर एजुकेशन के लिए फ्रांसीसी सरकार के द्वारा स्कॉलरशिप इनको प्रदान की गई थी। दोस्तों याद रखें, इनको स्कॉलरशिप मिली है फ्रेंच गवर्नमेंट के द्वारा। इसके अलावा 1980 टू 81 में फ्रांस, ब्रिटेन और अमेरिका द्वारा भी इनको अध्ययन के लिए आमंत्रित किया गया था, यानी कि स्टडी टूर के लिए इनको इन्वाइट किया गया था फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका के द्वारा। इसके अलावा भारत सरकार के द्वारा इनको भारत का चौथा सर्वोच्च पुरस्कार या ये कहें कि तीसरा पद्म पुरस्कार पद्मश्री से इनको सन 2000 में सम्मानित किया गया था। तो 2000 में इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया। इसके अलावा 2013 में इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड प्रदान किया गया था एनसीटी नई दिल्ली के द्वारा, यानी कि national territory national capital territory जो क्षेत्र है उनके द्वारा जो है इनको 2013 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला। इसके पश्चात 2018 में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाने वाला कला का कालिदास सम्मान पुरस्कार भी इनको प्राप्त हो चुका है। साथ ही लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के द्वारा भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। तो दोस्तों ये थे इनके कुछ प्रमुख सम्मान और उनके अवार्ड जो इनको प्राप्त हुए हैं। अब बातचीत करेंगे इनके हम महत्वपूर्ण चित्रों के बारे में, इनकी फेमस पेंटिंग्स के बारे में, जिसमें पहली पेंटिंग आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ये है पेवमेंट ड्वेलर्स, फुटपाथ पे रहने वाले। यह इनके द्वारा बनाई गई पेंटिंग। इसके दो पार्ट इन्होंने बनाए थे सन 2000 में। गॉट हर्ड, बकरियों का झुंड के नाम से, या फिर इसको लोकल लैंग्वेज में, राजस्थान के लोकल लैंग्वेज में इनको रबड़ भी कह सकते हैं। रुक्कू, चेयर, ये इनका प्रिंटिंग का वर्क है, चेयर, इन्होंने प्रिंट में भी कार्य किया है। पार्वती विद गणेशा, पार्वती माता के साथ गणेश जी, ये भी इनकी आर्ट वर्क है। साथ ही दोस्तों याद रखें कि इन्होंने जो बहुत सारे डिवाइन माता पिता के जो माता पुत्र के जो बॉन्डेशन है, जैसे कि कृष्ण और यशोदा, ईशा और मैडोना, पार्वती गणेश, तो ऐसे करके इन्होंने जो है डिवाइन जो मदर्स हैं उनके भी इन्होंने श्रृंखला बनाई है। ये इनके बाकी ये कुछ अन्य चित्र हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर। तो जैसा कि मैंने बताया था न्यूड फॉर्म्स में इन्होंने बनाए हैं, जैसा कि आप देखते ही पता चल रहा है इनसे। और इन्होंने जैसे कि ये पेंटिंग मदर टेरेसा इससे रिलेटेड भी बनाई है इन्होंने। और ये इनका एक और प्रिंट चित्र यहाँ पे बाजू में दे रखा है। इनके चित्रों की यदि हम लोग शीर्षक की बात करें तो उनका सबसे फेमस वर्क जो एग्जाम्स में अक्सर पूछा जाता है वो है म्यूटेशन सीरीज। म्यूटेशन श्रृंखला इनकी 1996 की है, उन्नीस सौ छियानवे की श्रृंखला है। और फुटपाथ पर रहने वाले पेमेंट्स ड्वेलर्स इनका 2004 का वर्क है। मेसोनाइट बोर्ड पे इन्होंने तेल रंगों में ये चित्र बनाया है। दोस्तों जैसा कि हमने बताया है इन्होंने तेल रंगों में कार्य किया है, तो मेसोनाइट बोर्ड पे इन्होंने ये कार्य किया है। फिर है बकरियों का झुंड दो यानी कि गॉट हर्ट सेकंड 2017 का इनका आर्ट वर्क है, वो भी मेसोनाइट बोर्ड पर इन्होंने तेल रंगों से बनाया है। और रुक्कू नाम की इनकी पेंटिंग 2017 की, जैसा कि हमने देखा है, मेसोनाइट बोर्ड पर इन्होंने ऑयल पेंट में ही बनाया है। इसके अलावा डिवाइन मदर्स सीरीज जैसा कि हमने बताया था आध्यात्मिक माताओं की श्रृंखला है, इन्होंने अभी स्टार्ट किया 2016 से 17 में इन्होंने जो बनाई है उसमें काफ़ी सारी माताओं को अपने पुत्र के साथ इन्होंने दर्शाया है। इसके अलावा 2001 का इनका प्रिंट है दो चेयर कुर्सी, और 2006 में इनकी यात्रा जो सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया द्वारा इनको चित्र जो खरीद लिया गया था। इसके अलावा मैजिकल ट्विस्ट, कार्तियानी अम्मा और विंडो से झांकते हुए looking out of a window, bride's toilet, गिरजे का सहायक, अकोलिट, शरणार्थी, रिफ्यूजी और युवा अभिनेता का पोर्ट्रेट। दोस्तों यहाँ पे बाइलिंगुअल मैंने इसलिए लिखे हैं क्योंकि कई बार प्रश्न में जो है हिंदी में ना देके इंग्लिश में भी नाम आ जाते हैं। और आयशा के दो चेहरे, लिविंग फॉल्स, लिविंग वॉल्स, पैगंबर द प्रॉफेट और कैनाइजेशन। कैनाइजेशन ये जो कि अभी हमने चित्र देखा था एक उसका मदर टेरेसा वाला, तो मदर टेरेसा वाला जो चित्र उसका नाम ये है। तो ये थे इनके कुछ फेमस चित्र। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, और यदि आपको अच्छा नहीं लगा है तो डिसलाइक तो कर सकते हैं, लेकिन आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा कि आपको कौन सी चीज़ यहाँ पे ठीक नहीं लगी थी। इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप अपने साथियों के साथ इसको ज़रूर शेयर कीजिए। आपको अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, क्योंकि हमारा मकसद वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाना है, तो कोशिश करें। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब आप कर लीजिएगा। अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।